तोहीं चर्णिगड में HSSC के नए चेर्मेन बोपाल सिंग को प्रदेश के मुख्य मंतरी मनुहर लाल नी शपत दिलवाई और असके साथी नग नुप्त चेर्मेन बोपाल सिंग ने नई जिम्मेदारी सौंपे जाने को लेकर क्या कुछ कहा है जानते हैं रुपोट हर्यान सरकार ने हर्यान स्टाफ सेलेक्शन कमिशन के नए चेर्मेन के तोर पर बोपाल सिंग को जिम्मेदारी सौंपी है यम्ना नगर के रहने वाले बोपाल सिंग ने आज पद और गोपनियता की शपत ली मुख्य मंतरी मनुहर लाल ने उन्हें पद और गोपनियता की पतिलवाई HSSC के शपत समारों के बाद C.M. Manoharlal ने नौकरियों को लेकर कहा कि गुरूप C और गुरूप D की नौकरियों के लिए हर्याना करमचारी चैन आयो एक प्रक्रिया पूरी करता है HSSC में बिना किसी व्यवदान के करमचारी चैन करने की प्रक्रिया चलती रहे यही हमारे उम्मीद है मही नई दिम्यदारी मिलने के बाद पुपाल सिंग ने कहा कि हमारा एक ही लक्ष है और उसी लक्ष पर हमें काम करना है इसके लावा गोपाल सिंग ने क्या कुछ कहा सुनिए आज ह्रियाना स्टाफ सेलेक्शन कमिशन के अध्यक्स के रूप में मुझे नुक्त किया गया है और शरकार ने और मानिय मुख्य मंत्री जी ने जो विश्वास मेरे उपर जताया है मेरा पूरा प्रियास होगा कि मैं उस विश्वास को ने टूटने दूँ और उनके विश्वास उनकी इच्छा के नुसार जो उनका लक्षय है और जो विजन है उनका इमानदारी योग्यता और पारदर सेता से भरती करनेगा मैं उस पे पूरा खरा होने का प्रियास करूँगा और अपनी पूरी टीम की तरफ से आप लोगों को और हरियाना की जन्ता को विश्वास दिलाता हूँ कि इस पे हम पूरा खरा उतर हैं बोपाल सिंग मुख्यमत्री की विश्वास बातर माने जाते हैं ऐसे में एक बड़ी जिम्मेदारी वोपाल सिंग को सौपी गई है उन्होंने वादा भी किया है कि वो इस जिम्मेदारी को पूरी मानदारी के साथ ने भाएंगे अनिल मोर, चंडिगण, खबर अभीता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो पेज को लाइक और शेर करें और इसी तरह की हर वीडियो सबसे पहले बाने के लिए चानल को सब्सक्राइब करें